लौकी को आपने कई तरह से बनाकर खाया होगा, लेकिन आज जो लौकी की रेसिपी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, उसे खाकर तो लौकी आपकी फेवरेट सब्जियों में से एक हो जाएगी। और जिनको लौकी बिल्कुल नहीं पसंद, वो भी ये सब्ज़ी उंगलियाँ चाट चाट कर खाएँगे। तो चलिए ये नए स्वाद वाला Lauki Ka Bharta बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। लौकी के इस मज़ेदार भरते को बनाने के लिए यहाँ पर जो मैं लौकी ले रही हूँ वो भी स्पेशल टाइप की है। तो ये जो गोल लौकी आती है वो लंबी लौकी के बजाय बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और गलने में आसान होती है। तो यदि आपको मार्केट में इस तरह की लौकी मिल जाए तो आप ये भरता इसी तरह की लौकी से बनाकर तैयार करें, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब क्योंकि लौकी को हमें करना है रोस्ट, तो इसके लिए मैं एक फोर्क की सहायता से इस पर छेद कर देती हूँ। तो इससे लौकी बहुत ही इजीली अंदर तक रोस्ट हो जाएगी, तो सॉफ्ट भी हो जाएगी और इसका सारा रोस्टेड फ्लेवर भी अंदर चला जाएगा। तो बढ़िया से एक फोर्क की सहायता से मैंने इस लौकी पर छेद कर लिए हैं। लौकी पर छेद करने के बाद अब इसके ऊपर तेल लगा देंगे, जिससे हमें ये फ़ायदा होगा कि लौकी बहुत इजीली रोस्ट हो जाएगी, साथ ही इसका छिलका हटाना बहुत ही आसान रहेगा। तो बढ़िया से लौकी को मैंने तेल लगा दिया है और चलिए अब हम गैस की फ्लेम पर इसे रख कर रोस्ट कर लेते हैं। तो मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसे रोस्ट करना है ताकि लौकी धीरे धीरे पके तो टेस्ट भी अच्छा आए और ये ज़्यादा जले भी नहीं। लौकी को हम अलटते पलटते हुए चारों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे जब तक कि इसका छिलका काला ना पड़ जाए। तो यहाँ पर लौकी के साथ साथ मैं एक लहसुन की गांठ भी रोस्ट कर रही हूँ। तो ये जो लहसुन है वो जब हम रोस्ट करके इस्तेमाल करते हैं तो उससे भरते का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया आता है। तो यहाँ पर देखिए लौकी धीरे धीरे सिक रही है, तो बीच बीच में मैं इसे ऐसे पलट रही हूँ। तो यहाँ पर लौकी को रोस्ट करने में मुझे लगभग 10 से 15 मिनट का समय लग गया है। और यदि आप नॉर्मल लौकी लेते हैं यानी लंबी वाली लौकी, तो वो लौकी थोड़ी जल्दी से रोस्ट हो जाती है। तो यहाँ पर लहसुन को भी हम बीच-बीच में पलटते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से रोस्ट हो जाए। लहसुन बढ़िया से रोस्ट हो गया है तो इसे निकाल कर मैं साइड में कर देती हूँ और लौकी को अभी और रोस्ट करना है तो इसे मैं पलटते हुए अच्छे से रोस्ट कर लेती हूँ। और अब देखिए लौकी है वो चारों तरफ से बढ़िया से रोस्ट हो गई है। तो इसे मैं एक बड़े बर्तन में निकाल कर ऊपर से कवर कर दूंगी। तो इससे क्या होगा कि जितना भी रोस्टेड फ्लेवर है लौकी का वो लौकी में समा जाएगा, साथ ही लौकी और भी अच्छे से स्टीम होकर सॉफ्ट हो जाएगी। इस लौकी को हमें धोना नहीं है क्योंकि यदि आप इस लौकी को धो देंगे तो इसका रोस्टेड फ्लेवर नहीं आएगा इतना ज़्यादा और Lauki Ka Bharta इतना टेस्टी नहीं बनेगा। इसलिए हम छिलका ऐसे ही साफ़ सुथरे तरीके से उतार लेंगे। इस तरह ढककर रखने से लौकी का छिलका भी बहुत ही आसानी से उतर जाएगा।
तो यहाँ पर लौकी को हम थोड़ा रेस्ट देते हैं, तब तक साइड में जो लहसुन हमने रोस्ट करके रखा था वो बढ़िया ठंडा हो गया है, तो इसे भी छील लेते हैं। ये लहसुन की गांठ थोड़ी बड़ी है तो थोड़ा लहसुन मैं हटा देती हूँ और कुछ लहसुन की कलियों को छील लेती हूँ। लहसुन की ये कलियाँ हम एक मान दस्ते के अंदर डालेंगे और इसी के साथ एक इंच अदरक का छीला हुआ टुकड़ा भी मैं ऐड कर रही हूँ और एक से दो हरी मिर्च यहाँ पर इस्तेमाल करें जितना तीखा आप पसंद करते हैं। बस इनको हम कूट करके तैयार कर लेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम फ्रेश ही इस्तेमाल करेंगे तो इससे भरता बहुत ही टेस्टी बनेगा। और यहाँ पर ये पेस्ट हमने तैयार कर लिया है और लौकी भी थोड़ी ठंडी हो गई है। अब देखिए कितनी आसानी से इसका छिलका हट रहा है। तो इस तरह एक चाकू की सहायता से हम इसे स्क्रैप कर लेंगे तो बहुत ही इजीली छिलका अलग हो जाएगा। लौकी का सारा छिलका मैंने हटा लिया है और लौकी बहुत ही बढ़िया लग रही है और इसे हमें धोना भी नहीं पड़ेगा क्योंकि ये एकदम साफ़ सुथरी है। तो चलिए अब हम लौकी को काट करके तैयार कर लेते हैं। यदि लौकी आपकी कच्ची है तो उसमें बीज भी कच्चे होंगे तो उसे फेंकने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यदि आप ताज़ा लौकी का इस्तेमाल नहीं करते हैं, यानी लौकी लाने के बाद आपने उसे एक दो दिन रखा है तो उसके बीज भी पक जाएँगे, तो उस कंडीशन में आप बीज हटा सकते हैं। तो यहाँ पर लौकी को मैंने काट लिया एकदम बारीक टुकड़ों में। आप चाहें तो मैनुअल चॉपर का इस्तेमाल करके लौकी को एकदम बारीक काट सकते हैं। तो इस तरह लौकी को हमें ज़्यादा मैश भी नहीं करना है और छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके तैयार करना है। इससे भरता देखने और खाने में बड़ा ही अच्छा लगेगा। लौकी काट कर मैंने तैयार कर ली है और अब इसका भरता बनाने के लिए कढ़ाई के अंदर तीन से चार चम्मच तेल गरम कर लेंगे। भरता बनाने के लिए हमेशा सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करें क्योंकि ये भरता सरसों के तेल में बहुत ही टेस्टी बनता है। अब जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसके अंदर हम डालेंगे एक चम्मच जीरा और जीरे को 10 सेकंड पकाने के बाद इसके अंदर हम दो चुटकी हींग ऐड करेंगे। कुछ सेकंड हींग भी पक गई है तो अब इसके अंदर हम डालेंगे एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स या आप साबुत लाल मिर्च को लेकर उसे थोड़ा सा कूट लें और फिर वो इस्तेमाल करें तो इससे इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पर तीनों चीज़ों को हम कुछ सेकंड के लिए अच्छे से पका लेते हैं। बढ़िया खुशबू तड़के में से आने लगी है तो अब इसमें दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज भी ऐड करेंगे और प्याज को अब एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लेंगे। यहाँ पर हमें प्याज को ब्राउन नहीं करना है, बस इसे ट्रांसपेरेंट ही करना है। तो यहाँ पर डेढ़ मिनट प्याज को पकाने के बाद अब जो लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट हमने तैयार किया था वो भी ऐड कर लेंगे और फिर से इसे हम एक से डेढ़ मिनट के लिए और पका लेंगे। रोस्टेड लहसुन का इस्तेमाल करने से तड़के में बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। बढ़िया से सारी चीज़ें पक गई हैं तो अब इसमें पाउडर मसाले ऐड कर लेते हैं, जिसमें लेंगे हम डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधे चम्मच हल्दी पाउडर। इसमें खट्टापन लाने के लिए डालेंगे एक चम्मच आमचूर का पाउडर, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। एक चम्मच कसूरी मेथी डालकर अब इन पाउडर मसालों को भी 10 से 20 सेकंड के लिए पका लेते हैं।
मसाले अच्छे से पक गए हैं और इनमें से ऑयल सेपरेट होने लगा है। तो अब हम डालेंगे इसके अंदर टमाटर। टमाटर डालने से मसाले भी जल्दी से जलेंगे नहीं, धीरे धीरे और भी अच्छे से पक जाएंगे। तो यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के मैंने बारीक कटे हुए टमाटर ले लिए हैं। टमाटर के साथ ही मैं नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ, तो इससे टमाटर भी जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। बढ़िया से तड़के में टमाटर को मिक्स कर लेते हैं और अब हम कढ़ाई को कवर करके इसे एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेते हैं ताकि टमाटर अच्छे सॉफ्ट कुक हो जाएं। दो मिनट बाद कढ़ाई का ढक्कन हटाएंगे। टमाटर हैं वो थोड़े खड़े खड़े भी दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इस तरह के टमाटर भरते में देखने में भी बढ़िया लगते हैं। तो चलिए अब हम ये कटी हुई लौकी इसके अंदर ऐड कर लेते हैं। और लौकी क्योंकि देखिए ट्रांसपेरेंट हो जाती है तो मसालों का कलर है वो इतना जल्दी से इनमें नहीं आता है। तो जैसे जैसे हम इस तड़के के अंदर लौकी को पकाते जाएंगे ये सारे फ्लेवर्स को ऑब्सॉर्ब करती जाएगी, साथ ही इसका कलर भी बहुत अच्छा होता जाएगा। तो यहाँ पर तड़के के अंदर लौकी को मिक्स कर लिया है और कवर करके तीन से चार मिनट इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे। और चार मिनट बाद देखिए लौकी है वो थोड़ी और सॉफ्ट हो गई है। वैसे तो ये रोस्ट होते समय भी काफ़ी सॉफ्ट हो जाती है, लेकिन तड़के के अंदर भी इसे धीरे धीरे हम और सॉफ्ट करेंगे। अब इस भरते को और भी ज़्यादा टेस्टी और सुंदर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन के अंदर तेल गरम कर लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब तेल गरम हो जाए और उसका टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हो जाए तब इसमें आधा चम्मच देगी मिर्च का पाउडर या काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालकर इसे भी पका लेते हैं। इससे मिर्च का पाउडर जल्दी से जलेगा भी नहीं और बढ़िया से पक जाएगा। अब ये तड़का डालकर हम कढ़ाई को एक मिनट के लिए कवर कर देंगे ताकि इसका फ्लेवर सारे भरते में आ जाए और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये तड़का लगाने से जो भरता होगा वो बहुत ही सुंदर दिखाई देगा, साथ ही टेस्ट भी बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर बढ़िया से तड़के को मिक्स करके हम कढ़ाई को दोबारा से कवर करेंगे और दो मिनट इसे और पकाएंगे। और ये लीजिए हमारा टेस्टी भरता बनकर तैयार है। तो लास्ट में गैस का फ्लेम ऑफ करके कुछ बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डालकर इन्हें भी मिक्स कर लेते हैं। इस भरते को बनाने के लिए हम गरम मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि यदि हमने गरम मसाले का इस्तेमाल किया तो जो एक्चुअल टेस्ट इस भरते का आने वाला है वो दब जाएगा। इसलिए बिना गरम मसाले के ही ये भरता बनाएं। हर चीज़ का एक डिफरेंट फ्लेवर इसमें आएगा जो खाकर आपको उंगलियां चाटने पर मजबूर कर देगा। तो देखिए कितना सुंदर और बहुत ही अच्छी खुशबू वाला ये Lauki Ka Bharta बनकर के तैयार है। और सच मानिए फ्रेंड्स, इसकी खुशबू सुनकर तो पड़ोसी भी पूछेंगे कि आज आपके किचन में क्या बना है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप एक बार ज़रूर से ये Lauki Ka Bharta बनाएं और इसका मज़ा उठाएं। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।